नमस्कार दोस्तों गुजरात के खिलाप यूपी वरियर्स की सांदार जीत के बाद बदल गया उमेंस प्रेमियर लीग 2023 का पूरा पॉइंट स्टेबल यूपी के जीत के बाद आर्सीबी को पॉइंट स्टेबल में हुआ बहुत बड़ा फाइदा तो क्या है पूरा पॉइंट स्टेबल बताएंगे दोस्तों आपको इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हर्मन प्रीत का और को एक बहतरीन खिलारी मानते हो दो वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा दोस्तों आज यूपी वरियर्स और गुजराद जाइंट्स के बीच मुकाबला खेला गया जहां गुजराद की टीम ने पहले टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया और पहले बैटिंग करने आई गुजराद की शुरूआद काफी सांदार रही और बी सोबर में 6 बिकेट के नुकसान पर 178 रन बनाकर यूपी को 189 रनों का टार्गेट दी दोस्तो गुजराद की तरफ से बैटिंग करते होए ऐसले गाडरिनर ने सबसे ज़्यादा साथ रन बनाए और यूपी की तरफ से गेंदबाजी करते होए पार्सभी चोपडा ने सबसे ज़्यादा दो बिकेट चटकाए और वही लक्ष का पीछा करने उतरी यूपी की सुरुआत काफी सांदार रही और इस लक्ष को आसानी से हासिल कर लिया तो चलिए अब नजर डालते हैं उमेंस प्रीमियर लीग 2023 के पूरे पॉइंट स्टेबल पर दोस्तो पॉइंट स्टेबल में नबर वन पर मुंबई इंडियन्स की टीम है जो अपने 6 में से 5 मुकाबले जीत कर 10 अंक अरजित कर चुकी है और उसके बाद नमबर दो पे दिल्ली कैपिटल्स की टीम है जो अपने 6 में से 4 मुकाबले जीत कर 8 अंक अरजित कर चुकी है और वही नमबर तीन पर यूपी वरियस की टीम आ चुकी है जो अपने 7 में से 4 मुकाबले जीत कर 8 अंक अरजित कर चुकी है और उसके बाद नमबर 4 पे RCB की टीम है जो अपने 7 में से 2 मुकाबले जीत कर 4 अंक अरजित कर चुकी है और वही नमबर 5 पर गुजराद की टीम खिसक चुकी है जो अपने 8 में से सिर्फ 2 मैच जीत कर सिर्फ 4 अंक हासिल कर सकी है तो दोस्तों IPL की ऐसा ही ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर केजेगा